नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बहुत बहुत खुश होंगे। Welcome to my new video. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी शनिवार के दिन ये सोलह काम करने से बचना चाहिए, वरना शनिदेव हो जाएंगे क्रोधित। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ज्योतिष और धार्मिक मान्यता के अनुसार शनिवार का दिन शनिदेव को समर्पित होता है, इसीलिए इस दिन शनि महाराज की पूजा आराधना की जाती है। इस दिन शनि मंदिर में शनि का आशीर्वाद पाने के लिए भक्तों की भीड़ लग जाती है। लेकिन शनिवार के दिन कुछ विशेष कार्य है, उन्हें नहीं करने चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से शनिदेव महाराज नाराज हो जाते हैं। धार्मिक मान्यता के अनुसार नौ ग्रह में शनिदेव को सबसे क्रूर ग्रह माना गया है। शनि को पीड़ा देने वाला भी माना गया है, जिस कारण सभी लोग इससे डरते हैं और इसे पाप ग्रह भी मानते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। शनिदेव मनुष्य के अच्छे और बुरे कर्मों के आधार पर उसे दंड देते हैं। यदि वो अच्छे कर्म करता है तो उसकी उन्नति के लिए सभी प्रकार के रास्ते खोल देते हैं, और यदि वह बुरे कर्म करता है तो उसे किसी न किसी माध्यम से दंड अवश्य देते हैं। इसीलिए उसे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि लक्ष्मी माता का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखे। तो आइए जान लेते हैं शनिवार के दिन शनि पूजा का महत्व। शनिवार का दिन शनिदेव की पूजा का दिन माना जाता है, इसीलिए शनिवार के दिन शनिदेव की पूजा आराधना अवश्य करनी चाहिए। यदि आपको लगता है कि आप पर शनिदेव की कुदृष्टि पड़ी हुई है या आपके जीवन में परेशानी चल रही है, धन का खर्च बढ़ा है या धन का आगमन कम हो गया है, तो ऐसे में शनिवार के दिन मंदिर में जाकर शनिदेव की पूजा करने से सभी समस्याएं दूर हो जाती है। शनिवार के दिन शनिदेव पर तिल चढ़ाने से सभी कष्टों से मुक्ति अवश्य मिलती है। हिंदू धर्म में शनिवार का दिन बेहद खास होता है। ऐसे कुछ कार्य होते हैं जिन्हें हमें भूल कर भी शनिवार के दिन नहीं करना चाहिए, वरना शनिदेव आपसे नाराज हो सकते हैं। कुछ ऐसा कुछ ऐसी गलतियां होती है जो शनिदेव को नाराज कर सकती है, क्योंकि शनिदेव को प्रसन्न रखना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। शनिदेव के नाराज होने पर व्यक्ति को जीवन में कई सारे कष्टों का सामना करना पड़ सकता है। काला रंग शनिदेव का प्रतीक माना गया है, इसीलिए शनिवार के दिन काले रंग के कपड़े अवश्य पहनने चाहिए और किसी भी काले पशु पक्षी को खाना खिलाना चाहिए।
शनिवार के दिन कौन से कार्य हमें करने चाहिए, अब ये जान लेते हैं। नंबर एक, विभूति भस्म या लाल चंदन धारण करें। नंबर दो, शनिवार को करे भोजन में तेल का त्याग। नंबर तीन, गुरुवार के बाद शनिवार को भी क्षमा मांगने का दिन माना जाता है। नंबर चार, नैत्य पश्चिम और दक्षिण दिशा में यात्रा कर सकते हैं। नंबर पाँच, भवन निर्माण प्रारंभ, तकनीकी कार्य, शल्य क्रिया या जांच क्रिया का उचित दिन होता है। नंबर छः, प्लास्टिक, तेल, पेट्रोल, लकड़ी, सीमेंट आदि क्रय और विक्रय का दिन। नंबर सात, शनिवार के दिन स्नान करने के बाद शनिदेव की पूजा का संकल्प लेना चाहिए। स्नान के बाद पीपल के पेड़ को जल अर्पित करें और इसके चक्कर लगाकर शनिदेव की आराधना करें। इसके बाद पीपल के पेड़ को सात बार कच्चा सूत लपेटना चाहिए। इसके अलावा शनिवार को पीपल के पेड़ में शाम को जल चढ़ाए और तिल के तेल का दीपक जलाए। ऐसा कम से कम ग्यारह शनिवार करे। नंबर आठ, भैरव महाराज की उपासना करे। किसी भी भैरव मंदिर में शनिवार को शराब चढ़ाए। नंबर नौ, कौवे को प्रतिदिन रोटी खिलाए। विशेषकर शनिवार को कौवे को रोटी या वह जो भी खा सके उसे खिलाए। नंबर दस, शमी का वृक्ष घर में लगाए और नियमित रूप से उसकी पूजा करे। इससे न सिर्फ आपके घर का vastu दोष दूर होगा, बल्कि शनिदेव की कृपा भी बनी रहेगी। इसी तरह काले कपड़े में शमी वृक्ष की जड़ को बांधकर अपने दाईं बाजू पर धारण करने पर शनिदेव आपका बुरा नहीं करेंगे, बल्कि उन्नति में सहायक होंगे। नंबर ग्यारह, शनि महाराज प्रत्येक शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष में निवास करते हैं। इस दिन जल में चीनी और काला तिल मिलाकर पीपल की जड़ में अर्पित करके तीन परिक्रमा करने से शनि प्रसन्न होते हैं। शनिवार के दिन उड़द दाल की खिचड़ी खाने से भी शनि दोष के कारण प्राप्त होने वाले कष्ट में कमी आती है। नंबर बारह, अंधे, अपंगों, सेवकों और सफाई कर्मियों से अच्छा व्यवहार रखें और उन्हें किसी भी प्रकार का दान दे, हो सके तो जूता दान करे। नंबर तेरह, शनिवार को एक कांसे की कटोरी में सरसों का तेल और सिक्का रुपया पैसा डालकर उसमें अपनी परछाई देखे और तेल मांगने वाले को दे दे या किसी शनि मंदिर में शनिवार के दिन कटोरी सहित तेल रखकर आ जाए। यह उपाय आप कम से कम पाँच शनिवार करेंगे तो आपकी शनि की पीड़ा शांत हो जाएगी और शनिदेव की कृपा शुरू हो जाएगी। नंबर चौदह, हनुमान जी की पूजा करने से सभी तरह की समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है। नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करें, आप पर कभी भी शनि की बुरी नज़र नहीं पड़ेगी। इस दिन हनुमान जी को अपनी अक्षमता के अनुसार कुछ मीठा प्रसाद चढ़ाए। सुंदरकांड का पाठ करने से भी विशेष लाभ मिलता है। नंबर पंद्रह, पीपल के पत्तों की माला बनाकर और उसे शनि मंदिर में अर्पित करके शनिदेव की प्रार्थना करने से आपके संकटों और कोर्ट कचहरी से संबंधित समस्याएँ दूर हो सकती है। नंबर सोलह, धार्मिक परंपराओं में दाम्पत्य जीवन को सुखमय बनाने के लिए काला तिल का उपयोग किया जाता है। इसके लिए आप शनिवार के दिन थोड़ा सा काला तिल लेकर पीपल के पेड़ के पास चढ़ा सकते हैं। इसके बाद पीपल की जड़ में पानी अर्पित करें। आप थोड़े से पानी को पीपल की जड़ में डाल सकते हैं और मन में शनिदेव की प्रार्थना कर सकते हैं। यह आपके दाम्पत्य जीवन की सुख शांति और समृद्धि में सहायता करता है। अब जान लेते हैं शनिवार के दिन क्या ना करें। नंबर एक, शनिवार के दिन मांस मदिरा का सेवन करना बहुत अशुभ माना गया है। शनिदेव की दृष्टि में ये अनुचित और पाप कर्म है। ऐसा करने वाले मनुष्य को शनिदेव अवश्य दंड देते हैं। नंबर दो, माना जाता है कि शनिवार के दिन दूध और दही का सेवन करने से बचना चाहिए। यदि दूध पीना जरूरी है तो उसमें थोड़ी सी हल्दी या गुड़ मिला ले। इसके अलावा इस दिन कभी भी आम का अचार न खाए, क्योंकि ये खट्टा और कसैला होता है। शनिदेव को ये बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए शनिवार को इसे खाने से बचे। इसके अलावा इस दिन लाल मिर्च भी नहीं खानी चाहिए, क्योंकि इसे मंगल और सूर्य ग्रह का प्रतीक माना गया है। दोनों ही ग्रह शनि के विरोधी है, इसलिए लाल मिर्च खाने से व्यक्ति को शनि का प्रकोप झेलना पड़ सकता है। नंबर तीन, पूर्व और उत्तर ईशान दिशा में यात्रा करना मना है। खासकर पूर्व दिशा में यात्रा करने से बचना चाहिए, क्योंकि इस दिन पूर्व दिशा में दिशाशूल है। इस दिन जरूरी हो तो अदरक खाकर पूर्व दिशा में यात्रा करना चाहिए। इससे पहले पाँच कदम उल्टे पैर चलना चाहिए। नंबर चार, माना जाता है कि शनिवार के दिन पुरुषों को अपने ससुराल में भी नहीं जाना चाहिए। इससे ससुराल के लोगों के साथ रिश्ते बिगड़ने की संभावना है और पति पत्नी का रिश्ता भी टूट सकता है। नंबर पाँच, शनिवार के दिन भूलकर भी किसी कमज़ोर या मजबूर व्यक्ति का अपमान या दिल नहीं दुखाना चाहिए। इसके अलावा गरीब महिला, सफ़ाई कर्मी, अपंग आदि का अपमान नहीं करना चाहिए। शनिवार के दिन ऐसा करने पर शनिदेव की दृष्टि में आप पाप के भागीदारी हो सकते हैं और शनिदेव ऐसे व्यक्ति को घोर दंड देते हैं। नंबर छः, शनिवार के दिन बाल काटना और नाखून काटना भी वर्जित होता है। ऐसा करने से शनिदेव नाराज़ भी हो सकते हैं। इसके अलावा कुछ लोगों को नियमित रूप से बाल धोने की आदत होती है, लेकिन लोगों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि शनिवार के दिन गलती से भी बाल न धोए। खासकर महिलाएँ इस दिन बाल धोने से घर पर बुरा प्रभाव पड़ता है। नंबर सात, शनिवार के दिन भगवान शनिदेव की पूजा उपासना के लिए समर्पित होता है। शनिवार के दिन शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए उनके सामने तेल का दीपक जलाकर रखा जाता है। इसके अलावा शनिवार के दिन सरसों के तेल का दान भी किया जाता है। शनिवार के दिन तेल का दान करना लाभकारी माना गया है, लेकिन भूलकर भी इस दिन बाज़ार से सरसों का तेल नहीं खरीदना चाहिए। जो व्यक्ति शनिवार के दिन सरसों का तेल खरीदता है, उसके जीवन में तमाम तरह के कष्ट आते हैं। नंबर आठ, हिंदू शास्त्रों के अनुसार माना गया है कि यदि अगर आपका शनि खराब चल रहा है और नियमित पूजा पाठ कर रहे हैं, ऐसे में शनिवार के दिन कोई भी ऐसा काम ना करे जिससे शनिदेव नाराज़ हो जाए, नहीं तो उसके अशुभ परिणाम मिल सकते हैं। नंबर नौ, शनिवार के दिन काली उड़द की दाल का दान करना शुभ माना गया है, लेकिन इस दिन काली दाल नहीं खरीदना चाहिए, इससे शनि दोष में वृद्धि होती है। नंबर दस, इस दिन काले रंग के कपड़े, जूते, चप्पल, कोयला खरीदना भी अशुभ माना गया है। इसके अलावा झाड़ू खरीदने की भी मनाही होती है। मान्यताओं के अनुसार शनिवार के दिन ये चीज़ें खरीदने से शनि दोष लगता है और उनके कार्यों में रुकावट आने लगती है। परेशानियों से बचने के लिए इन चीज़ों को खरीदने से बचना चाहिए। नंबर ग्यारह, शनिवार के दिन लोहा या फिर लोहे से बनी हुई किसी भी चीज़ की खरीदारी नहीं करनी चाहिए। अगर आप शनिवार के दिन कार या फिर अन्य कोई लोहे के उपकरण आदि खरीदारी करने की सोच रहे हैं तो उसे टाल देना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शनिवार के दिन लोहे की चीज़ें खरीदना अशुभ होता है। नंबर बारह, मायके से शनिवार के दिन लड़की की विदाई ठीक नहीं मानी जाती है। नंबर तेरह, शनिवार के दिन लोगों को नमक नहीं खरीदना चाहिए। ज्योतिष के अनुसार ऐसा करना अशुभ माना जाता है और ऐसा करने से शनिदेव नाराज हो सकते हैं। उनके क्रोध से बचने के लिए नमक खरीदने से बचना चाहिए। ऐसा भी माना जाता है कि शनिवार को नमक खरीदने से कर्ज बढ़ता है और आर्थिक स्थिति कमजोर हो जाती है। इसके अलावा शनिवार के दिन झाड़ू खरीदने से घर में आर्थिक हानि होती है, इसीलिए इस दिन झाड़ू न खरीदे। नंबर चौदह, कुत्तों को जो लोग सताते हैं, उनको मारते हैं, भोजन करते वक्त कुत्तों को परेशान करते हैं, उन लोगों से भी शनिदेव नाराज रहते हैं। जिनकी कुंडली में शनि दोष होता है, उनको कुत्तों की सेवा करने को भी कहा जाता है। इसके अलावा जो लोग चोरी करते हैं और लालच करते हैं, दूसरों के साथ छल कपट करते हैं, अपने वादों से मुकर जाते हैं, मन में दूसरों के लिए द्वेष रखते हैं और रोगियों से घृणा करते हैं, उन पर भी शनि की वक्र दृष्टि पड़ती है। नंबर पंद्रह, इस दिन मसूर की दाल खाने से बचना चाहिए, क्योंकि मसूर सूर्य और मंगल से संबंधित है और शनि का इनके साथ शत्रुवत संबंध है। शनिवार को मसूर की दाल को न खाए, क्योंकि इससे शनि उग्र हो गया जाता है। इस दिन मसूर की दाल का सेवन करने से स्वभाव में क्रोध और विरोध की बढ़ोतरी हो जाती है, साथ ही शत्रुओं की संख्या बढ़ती है। बाधाओं से मुक्ति के लिए शनिवार को मसूर दाल, लाल मिर्च, दही और अचार आदि चीजों का सेवन भी नहीं करना चाहिए। नंबर सोलह, एक बात का खास ध्यान रखें कि शनिवार के दिन मोती या उससे बना आभूषण न तो किसी को उपहार में दे और न ही किसी को दान करे। शनिवार के दिन इमरती या किसी ऑरेंज कलर की वस्तु का भी दान नहीं करे। यदि आप भूल से भी ऐसा करते हैं तो शनि भगवान आपसे रुष्ट हो सकते हैं। इसके अलावा ध्यान रखें कि शनिवार के दिन अपने किसी खास या किसी रिश्तेदार को कैंची बिल्कुल भी नहीं दे। ऐसा करने से आप, आपके और उनके बीच तनाव हो सकता है या फिर आपके घर में लड़ाई होने की संभावना हो सकती है। इसके अलावा चमेली के फूल से बना इत्र शनिवार के दिन भूल से भी दान नहीं करे। ऐसा करने से शनिदेव नाराज हो सकते हैं, जिसके कारण दान करने वाले व्यक्ति का सेहत पर भी खराब असर पड़ सकता है।
यह सारी जानकारी जनरुचि को ध्यान में रखकर दी जा रही है। ज्योतिष और धर्म के उपाय और सलाह को अपनी आस्था और विश्वास पर आजमाएं। वीडियो का उद्देश्य मात्र आपको बेहतर सलाह देना है। इस संदर्भ में हम किसी प्रकार का कोई दावा नहीं करते हैं। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिखें। माता लक्ष्मी आप पर सदैव अपनी कृपा बनाए रखे। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।